Hello everyone, मेरा नाम Nishit and welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के सेशन में हम देखने वाले हैं Rationalization, या जिसे हम हिंदी में कहते हैं परिमेयकरण। तो देखिए, आज हम इसका बहुत ही आसान तरीका देखने वाले हैं और हमेशा की तरह सबसे पहले समझेंगे कंसेप्ट और उसके बाद questions लगाएंगे जो कि होने वाले हैं फाइव सेकेंड चैलेंज, यानी आपसे कोई भी क्वेश्चन पाँच सेकेंड में बन जाएगा अगर आपने सही तरीके से कंसेप्ट सीखा है तो। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो और सबसे पहले देखते हैं कि Rationalization या परिमेयकरण का कंसेप्ट क्या बोलता है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कंसेप्ट ऑफ रूट को। देखिए, रूट का मतलब क्या होता है, जब भी नंबर की पावर में वन बाई टू लिखा होता है तो हम उसको इस तरीके से अंडर रूट लिखते हैं ना। जब भी पावर में वन बाई थ्री लिखा होता है तो हम रूट ज़रूर लगाते हैं, बट यहाँ पर थ्री लिखते हैं, है ना, इस तरीके से। यहाँ पर अगर एक एम है और पावर में वन बाई थ्री है तो हम इसको यहाँ पर थ्री लिखते हैं। वैसे ही पावर में अगर वन बाई फोर है तो हम रूट में यहाँ पर फोर लिखते हैं। पावर में वन बाई एम है तो हम यहाँ पर एम लिखेंगे। तो पावर वन बाई टू हो या वन बाई थ्री हो या वन बाई फोर हो या वन बाई फाइव हो या वन बाई टेन हो, हम रूट में इस पोजीशन पर वो नंबर लिखेंगे जो वन के अपॉन में है, ठीक है। अब सपोज मुझे ये बोला जाए कि किसी नंबर को रूट के बाहर निकालना है। अगर मैं आपसे कहूँ कि चलिए वन ट्वेंटी फाइव को रूट के बाहर निकालिए, तो वन ट्वेंटी फाइव रूट के बाहर कैसे आएगा? तो सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि रूट का मतलब होता है पावर में वन बाई टू। पावर में वन बाई टू कहने का मतलब क्या हुआ कि ये जो वन ट्वेंटी फाइव है ना, इसकी पावर में है वन बाई टू, ठीक है। अब वन ट्वेंटी फाइव को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो मैं इसे लिख सकता हूँ five into five into five, ठीक है, या मैं इसको फाइव की पावर थ्री भी लिख सकता हूँ। बट देखिए यहाँ पर पावर में वन बाई टू है, यानी मुझे कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बिठाना पड़ेगा कि किसी का स्क्वायर आ जाए ताकि ये टू उससे कैंसिल हो जाए। यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ फाइव का स्क्वायर इंटू फाइव और इस पूरे की पावर वन बाई टू। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक तरफ हो गया फाइव का स्क्वायर, इसकी पावर वन बाई टू है, और दूसरी तरफ है केवल फाइव, इसकी पावर भी वन बाई टू है, और यहाँ पर ये स्क्वायर वाला जो है इसकी टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचेगा क्या, फाइव इंटू फाइव की पावर वन बाई टू, या मैं इसे फाइव रूट फाइव भी बोल सकता हूँ। बोलिए क्लियर है। अब अगर मुझे कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर मिल जाए तो काम आसान हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे सिक्सटीन मिल गया, अंडर रूट सिक्सटीन, तो मुझे पता है सिक्सटीन क्या होता है, फोर का स्क्वायर होता है, और रूट का मतलब होता है पावर में वन बाई टू। देखिए जब तक यहाँ पर कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब होगा वन बाई टू, ठीक है। अगर यहाँ पर थ्री लिखा है यानी इसका पावर, इसका मतलब होगा पावर में वन बाई थ्री है। यहाँ फोर लिखा है इसका मतलब होगा पावर में वन बाई फोर है। कुछ नहीं लिखा है यानी पावर में वन बाई टू है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा फोर की power two into one by two, और टू से टू कैंसिल होकर फोर की पावर वन यानी फोर बचेगा। तो यहाँ पर जब भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर होता है काम आसान हो जाता है, बट परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है तो कुछ नंबर तो रूट में रहेगा, ठीक है। अब सपोज 125 लिखा हुआ है यहाँ पर और यहाँ पर थ्री लिख दिया जाए तो अब इसका मतलब क्या होगा कि फाइव का क्यूब है और इसकी पावर में है वन बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फाइव की power three into one by three, तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फाइव की पावर वन या फाइव। तो हम इसीलिए अगर अंडर रूट लगा रहता है तो ऐसा कोई नंबर देखना है जिसका ये स्क्वायर हो, है ना, ताकि ये टू से ये टू कैंसिल हो जाए। अगर यहाँ थ्री लिखा है तो हम देखेंगे कि अंदर वाला नंबर क्या किसी का क्यूब है, क्यूब है तो फिर काम आसान हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और वो नंबर बाहर आ जाएगा रूट से। यहाँ पर फोर लिखा है तो हम ढूंढेंगे कि क्या ये जो अंदर वाला नंबर है ये किसी की पावर फोर हो सकता है, अगर हो सकता है तो फोर और वन बाय फोर कैंसिल हो जाएगा और आपको पता है वो नंबर बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम ये काम अभी तक किया करते थे। अब आगे देखिए किस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक छोटा सा अपडेट है। देखिए, एप्लीकेशन पर advance maths, M P G K, computer course, English, Hindi और भी बहुत सारे कोर्सेज ऑनलाइन सेक्शन की कैटेगरी में आपको मिल जाएंगे। तो अभी जाकर crazy gk trick की एप्लीकेशन डाउनलोड करें और इन सारे कोर्सेज को अवेल करें। साथ ही साथ जो भी टॉपिक आप यहाँ पर पढ़ते हैं उसकी पीडीएफ आपको crazy gk trick की एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। तो आप crazy gk trick की एप्लीकेशन पर पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। हम चलते हैं सीधा अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए, पहला क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल पूछ सकता है, जैसे यहाँ पर लिखा है under root four hundred. Under root four hundred का मतलब क्या हो गया, पहली बात तो अंडर रूट लिखा है, यहाँ पर कुछ नहीं लिखा है ना टू थ्री फोर फाइव कुछ नहीं, यानी पावर में वन बाई टू है। तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड की पावर वन बाई टू। अब आपको बस ये देखना है कि क्या ये किसी का स्क्वायर है, तो आपको पता है ये ट्वेंटी का स्क्वायर है और इसकी पावर में वन बाई टू है, यानी ये दोनों मल्टीप्लाई होकर टू से टू कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आंसर आ जाएगा ट्वेंटी। बोलिए क्लियर है। अब यहाँ पर अगला नंबर देखिए लिखा हुआ है अंडर रूट ट्वेंटी। अब अंडर रूट ट्वेंटी किसी का स्क्वायर तो नहीं है, ट्वेंटी तो किसी का स्क्वायर नहीं है, बट मैं इसको लिख सकता हूँ फोर इंटू फाइव, ठीक है, जिसमें से फोर किसका स्क्वायर है, टू का। तो मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से लिखता हूँ कि ये टू का स्क्वायर है इंटू फाइव। अब ये जो स्क्वायर है ना, किसका स्क्वायर है, टू का, तो टू बाहर आ जाएगा इसमें से, तो ये बचेगा टू अंडर रूट फाइव। बोलिए क्लियर है। फाइव किसी का स्क्वायर नहीं है तो वो अंदर ही रह जाएगा। यहाँ पर देखिए अंडर रूट टेन, अब ये किसी का भी स्क्वायर नहीं है और ना हमें तोड़ने पर अंदर किसी का स्क्वायर मिलता है, तो ये अंडर रूट टेन का अंडर रूट टेन ही रहेगा, इसमें से कुछ भी बाहर नहीं आने वाला। अगला नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है under root one twenty five, one two five zero. देखिए वन टू फाइव जीरो को हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि five into five into five into five into two. देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, मुझे पता है वन ट्वेंटी फाइव किसका क्यूब है, तो पाँच का, तो five into five into five one twenty five हो गया, और फिर फाइव इंटू टू ये टेन हो गया, तो मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व हंड्रेड एंड फिफ्टी बन जाएगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जिस जिसका स्क्वायर हो रहा है उसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ, यानी जो संख्याएं दो बार आ रही है उनको एक बार तो मैं बाहर निकाल लेता हूँ, यानी पाँच इंटू पाँच, ऐसा दो बार बाहर आ जाएगा और अंडर रूट में बचेगा टू, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव रूट टू। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। बट यही नंबर्स अगर आपके सामने वन अपॉन में दिए हों तब हम कैसे करेंगे? तब बिल्कुल करना तो यही है, जैसे वन बाय रूट टेन। अब देखिए रूट टेन में से कुछ बाहर नहीं आ सकता तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए इसको ऐसे ही। अब यहाँ पर मुझे ज़रूरत पड़ती है परिमेयकरण की। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो नीचे नंबर है ना, हम मैथमेटिकली ऐसा बोलते हैं कि डिनोमिनेटर में यानी हर में हमारे पास अंडर रूट वाला नंबर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर रूट टेन फिलहाल है, तो हम इसे हटाने के लिए नीचे भी रूट टेन और ऊपर भी रूट टेन का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा अंडर रूट टेन और ये क्या हो जाएगा, तो root ten into root ten equals to ten. तो ध्यान रखिएगा एक छोटी सी बात, under root n into under root n, तो ये क्या होता है, ये होता है अंडर रूट एन का होल स्क्वायर, है कि नहीं। और अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाता है तो बचता है एन। तो कभी भी आपको अगर under root n into under root n की कंडीशन आई तो आप समझ जाइएगा कि एन बाहर आ जाएगा, यानी under root ten into under root ten में टेन बाहर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ट्वेंटी है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, सबसे पहले तो यहाँ पर इसका परिमेयकरण कर लीजिएगा। कैसे, अंडर रूट ट्वेंटी को मैंने अभी क्या लिखा था, टू रूट फाइव लिखा था, तो यहाँ पर ये हो जाएगा टू रूट फाइव। अब ध्यान रखिएगा नीचे और ऊपर मल्टीप्लाई आपको केवल और केवल किसका करना है, रूट फाइव का करना है। क्यों? क्योंकि टू से कोई दिक्कत है नहीं। देखिए टू कोई अंडर रूट वाला नंबर तो है नहीं, ये कोई इरेशनल नंबर तो है नहीं, तो हमें इसे बिल्कुल छेड़ने की जरूरत नहीं है। इरेशनल नंबर कौन सा है, रूट फाइव। तो बेसिकली मुझे मल्टीप्लाई भी केवल रूट फाइव रूट फाइव ही करना होगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा रूट फाइव अपॉन ये है two into root five into root five कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो ये हो जाएगा रूट फाइव अपॉन टेन। बोलिए क्लियर है। अगला नंबर देखिए, यहाँ पर मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, one upon twenty five root two, ठीक है। अब मुझे मल्टीप्लाई क्या करना है, मुझे सिर्फ रूट टू ही मल्टीप्लाई करना है, यानी जो नंबर रूट के अंदर में बचेगा मुझे केवल उसी को मल्टीप्लाई करना है। तो ये हो जाएगा root two upon twenty five into root two into root two कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो इसे मैं बोल सकता हूँ रूट टू अपॉन फिफ्टी, और ये हमारा इसका Rationalization होगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर हमने देखा था कि कोई भी नंबर जो नीचे है वो रूट में दिया हुआ है, इसमें कुछ प्लस माइनस नहीं है। बट अगर आपको याद आ रहा हो तो आपने जो बचपन में सिक्स सेवन एट नाइन्थ में पढ़ा था उसमें हमने नंबर्स देखे थे one by one plus root two या one by root two plus root three, ऐसे कुछ हमने नंबर्स देखे थे। इनका परिमेयकरण हमने बचपन में करना सीखा है। चलिए अब इन questions पर आते हैं कि इनका परिमेयकरण कैसे होता है।
तो अब देखिए आपके सामने पहला क्वेश्चन लिखा है one upon two plus root three. अब one upon two plus root three में क्या आप केवल रूट थ्री का मल्टीप्लाई करके काम चला सकते हैं? तो आप देखेंगे कि रूट थ्री का अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर होगा ये कि ये तो थ्री हो जाएगा, बट यहाँ पर टू रूट थ्री आ जाएगा, यानी ये हो जाएगा root three upon two root three plus three, और यहाँ पर अपॉन में अभी भी एक रूट थ्री बच गया है। यानी डिनोमिनेटर में जो मेरी कंडीशन थी कि डिनोमिनेटर में रूट वाली संख्या नहीं होनी चाहिए, वो सिर्फ रूट थ्री मल्टीप्लाई करने से सेटिस्फाई नहीं कर रही है। तो मुझे यहाँ पर कुछ और करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? अब आपको बचपन का पढ़ा हुआ शायद याद आ रहा हो कि हम यहाँ पर नंबर सेम मल्टीप्लाई करते थे, बस साइन चेंज कर देते थे, यानी टू माइनस रूट थ्री कर देते थे नीचे भी और ऊपर भी, यानी इस साइन को चेंज कर देते थे, बाकी नंबर्स एज इट इज रहने देते थे। ठीक है, तो ऊपर क्या आ जाएगा, टू माइनस रूट थ्री आ जाएगा अपॉन यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा a plus b into a minus b का, और हमें इस फॉर्मूले का मतलब पता है a plus b into a minus b क्या होता है, तो ये होता है a square minus b square. A square का मतलब टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, माइनस बी स्क्वायर का मतलब रूट थ्री का स्क्वायर कितना होता है, तो ये तो थ्री हो जाएगा। तो कुल मिलाकर ये हो जाएगा two minus root three upon one. में वन लिखो या ना लिखो, बात तो वही है। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई। अगला नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, तो ये है one upon two minus root three, one upon two minus root three. यहाँ पर आप क्या मल्टीप्लाई करेंगे, तो आप मल्टीप्लाई करेंगे टू प्लस रूट थ्री का ऊपर और टू प्लस रूट थ्री का नीचे। इसी तरीके से हम मल्टीप्लाई करेंगे, तो ऊपर तो आ जाएगा टू प्लस रूट थ्री, बोलिए क्लियर है। नीचे क्या आएगा, तो ये होगा a minus b into a plus b. अभी मैंने फॉर्मूला बताया था a square minus b square. A square का मतलब टू का स्क्वायर तो फोर हो जाएगा, minus b square, b square में रूट थ्री का स्क्वायर होता है तीन, तो इसका आंसर हो जाएगा टू प्लस रूट थ्री। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई। अब यहाँ पर भी आप नंबर देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है one upon seven plus under root forty eight. अब देखिए यहाँ पर मुझे मल्टीप्लाई क्या करना है, seven minus under root forty eight यहाँ भी और seven minus under root forty eight यहाँ भी, दोनों तरफ मल्टीप्लाई करूंगा तो ऊपर तो आ जाएगा seven minus under root forty eight, नीचे क्या बचेगा, तो देखिए a square minus b square तो सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन माइनस फोर्टी एट। अभी यहाँ पर देखिए आपके पास आएगा सेवन माइनस फोर्टी एट, वो भी अंडर रूट में। फिलहाल मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूँ, क्या इसमें से कुछ बाहर निकाला जा सकता है? तो आप बोलेंगे हाँ। कैसे? सेवन माइनस अंडर रूट, मैं इसको लिख सकता हूँ फोर इंटू ट्वेल्व लिख सकता हूँ, और अगेन ट्वेल्व को लिख सकता हूँ फोर इंटू थ्री। तो इस तरीके से मैंने इसको रैशनलाइज कर दिया, मैंने इसको यहाँ पर तोड़ दिया। अब दो बार चार आया तो एक तो बाहर आ जाएगा, यानी ये हो जाएगा seven minus four root three, क्योंकि थ्री अकेले ही था तो वो रूट के अंदर बच जाएगा, और जो चार दो बार आए थे उनको मैंने एक बार बाहर ले लिया। तो ये होगा इसका सही आंसर। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, one upon seven minus under root forty eight. तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर one upon seven minus under root forty eight में मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा seven plus root forty eight ऊपर भी और seven plus root forty eight नीचे भी। ऊपर क्या मिलेगा, ऊपर मिलेगा seven plus root forty eight और नीचे तो वन आ जाएगा। कैसे, तो A square minus B square, A square यानी सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है और अंडर रूट फोर्टी एट का स्क्वायर तो फोर्टी एट ही होता है, तो माइनस करने पर वन आ जाएगा। यहाँ पर मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, तो ये हो जाएगा seven plus four root three. I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ऐसा हम बचपन में करते थे। चलिए अब इसका छोटा तरीका देख लेते हैं या हम इसकी ट्रिक समझ लेते हैं। तो देखिए पहले बेसिक से हमने समझा इसे, अब हम ज़रा ट्रिक देखते हैं। तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, मैं सबसे पहले इन सारी चीज़ों को यहाँ से हटा देता हूँ और वापस से जो पहला क्वेश्चन था हमारा उसको लेता हूँ और वहाँ से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि कैसे मैं सिर्फ देखकर सिर्फ देखकर Rationalization कर सकता हूँ बिना किसी बहुत ज़्यादा या हैवी कैलकुलेशंस के। तो हमें इतना कुछ भी नहीं करना है, हमें बस दो चीज़ों का ध्यान रखना है। कौन सी है वो दो चीज़ें? तो पहली चीज़ तो ये कि आपके पास जो अंडर रूट में नीचे नंबर दिए हैं केवल परिमेयकरण इनका ही करना है। ऊपर अगर वन है या टू है या थ्री है या फोर है या रूट फाइव है या रूट सिक्स है तो मुझे ऊपर वाले नंबरों से मतलब ही नहीं है। मैंने आपसे क्या बोला, मैंने बोला अपॉन में यानी डिनोमिनेटर में या हर में मुझे रूट नहीं मिलना चाहिए। मैंने ये तो नहीं बोला कि न्यूमरेटर में नहीं मिलना चाहिए, न्यूमरेटर में तो बिल्कुल मिल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मुझे केवल डिनोमिनेटर का रूट गायब करना है, तो मतलब केवल डिनोमिनेटर से होगा, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। मुझे मतलब केवल डिनोमिनेटर से होगा। चलिए अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए कि डिनोमिनेटर यानी हर में कौन सी दो संख्याएं हैं, तो आप एक बोलेंगे दो है और दूसरी बोलेंगे रूट तीन है, यही दो संख्याएं हैं। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, इन दोनों संख्याओं का कर लेंगे स्क्वायर। क्या करना है, स्क्वायर। दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, और रूट तीन का स्क्वायर कितना होता है, तो आप बोलेंगे तीन होता है, ठीक है। आपने क्या कर लिया, इनका स्क्वायर कर लिया। स्क्वायर करके मैं नीचे लिख देता हूँ, स्क्वायर किया, दो का स्क्वायर होता है चार और रूट तीन का स्क्वायर होता है तीन। बस इतना ही करना है। अब आप आगे देखिए, इनमें से बड़ा नंबर कौन है, तो देखिए चार और तीन में बड़ा नंबर चार है, है ना। तो अगर आप इनके ऊपर अंडर रूट भी लगाते हैं तो भी आपको बड़ा नंबर दो मिलेगा और छोटा नंबर रूट तीन है। जो सीक्वेंस यहाँ है, ये बड़ा ये छोटा, तो अंडर रूट वाले नंबर यानी स्क्वायर करने से पहले भी ये बड़ा रहा होगा और ये छोटा रहा होगा। तो हमेशा बड़ा नंबर पहले लिखेंगे, छोटा बाद में लिखेंगे, साइन को चेंज करेंगे। बड़ा पहले यानी दो पहले आएगा, छोटा बाद में यानी रूट थ्री बाद में आएगा। प्लस का साइन था तो माइनस का हो जाएगा। अपॉन में आप इन दोनों के स्क्वायर का अंतर यहाँ लिख देंगे, अंतर आएगा एक, और ये हो गया आपका Rationalization.
बोलिए बात समझ में वापस से सुनिए मैंने क्या बोला। मैंने बोला जो नीचे दो नंबर दिए हुए हैं इनका आपको करना है स्क्वायर। स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा चार और ये हो जाएगा तीन। अब चार और तीन में चार बड़ा है, ठीक है, तो स्क्वायर करने से पहले भी ये दो बड़ा होगा और ये रूट तीन छोटा होगा। तो आप पहले बड़ा नंबर लिखेंगे यानी टू पहले लिखेंगे, रूट थ्री बाद में लिखेंगे। साइन माइनस था तो इस बार हो जाएगा प्लस, अपॉन में करके लिखेंगे इनका अंतर, चार और तीन का अंतर कितना होता है, एक होता है। बस बात यहीं पर खत्म हो गई। ये हो गया आपका Rationalization. बात समझ में आई, क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए वापस से। मैंने आपको क्या बोला अभी, मैंने बोला कि आपको इनका स्क्वायर करना है। सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन और अंडर रूट फोर्टी एट का स्क्वायर तो फोर्टी एट ही होगा, ठीक है। इन दोनों में बड़ा कौन है, तो फोर्टी नाइन बड़ा है, तो स्क्वायर करने से पहले भी सेवन बड़ा होगा, अंडर रूट फोर्टी एट छोटा होगा। तो जो बड़ी संख्या है वो पहले आएगी, जो छोटी है वो बाद में आएगी। प्लस का साइन था तो माइनस का हो जाएगा और इनके स्क्वायर का अंतर, स्क्वायर का अंतर एक है तो यहाँ पर एक आ जाएगा और ये हो गया आपका Rationalization. बोलिए बात समझ में आई? फिर आप इसको बाहर आर निकालने की प्रक्रिया आप कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा seven minus four root three upon one में वन लिखिए या ना लिखिए चलेगा। यहाँ पर भी अब आप इसको इजीली बना सकते हैं। तो ये हो जाएगा seven plus under root forty eight upon one, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं seven plus four root three. तो देखिए कितनी आसानी से बस मैं देख कर बता सकता हूँ कि Rationalization करने के बाद क्या होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो देखिए थोड़ी देर पहले मैं आपको यही समझा रहा था कि अगर मेरे पास अपॉन यानी डिनोमिनेटर में रूट है तो मुझे इसको हटाना है, ऊपर यानी न्यूमरेटर में रूट हो या ना हो इससे मुझे कोई मतलब नहीं है। तो इसको तो पहले मैं साइड में कर लेता हूँ। तो मैं इसको लिखता हूँ two into one upon two plus root six. बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए अब इनका स्क्वायर कर लेते हैं। इसका स्क्वायर कितना होगा, चार होगा। इसका स्क्वायर कितना होगा, छः होगा। आपको कुछ नहीं करना है, दो तो पहले ही साइड में था तो उसको तो साइड में ही रखिएगा। यहाँ पर जो संख्या बड़ी है वो पहले लिखेंगे। बड़ा कौन है, रूट सिक्स बड़ा है। देखिए छः और चार में बड़ा कौन है, तो छः बड़ा है ना, तो यहाँ पर स्क्वायर करने से पहले भी रूट सिक्स बड़ा होगा। तो पहले बड़ी संख्या लिखेंगे फिर छोटी संख्या लिखेंगे, प्लस का साइन था तो माइनस करेंगे, अपॉन जो इनके स्क्वायर्स का डिफरेंस है, इनके स्क्वायर का अंतर कितना है, दो है, तो वो लिख लेंगे। और अब इसे आप सॉल्व कर सकते हैं कि ये दो से ये दो कैंसिल हो गया तो आंसर हमारे पास बचेगा रूट सिक्स माइनस टू। ये इसका परिमेयकरण या इसका Rationalization करने पर हमें मिलेगा। बोलिए क्लियर है, बहुत ही सिंपल हो गया कि नहीं। यहाँ पर देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, सेवन को तो पहले साइड कर लीजिए, तो ये बचे क्या one upon three minus root two. कोई बात नहीं, सेवन को साइड ही रहने दीजिएगा। इनका स्क्वायर करिए, स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है, स्क्वायर कितना होता है, दो होता है, दोनों का अंतर कितना होता है, सात होता है, तो अपॉन में तो सात आएगा ही आएगा। इनमें बड़ा कौन है, तो बोलेंगे नौ बड़ा है, दो छोटा है, तो स्क्वायर करने से पहले यानी तीन बड़ा होगा, रूट टू छोटा होगा, तो बड़े को पहले छोटे को बाद में, और माइनस था तो इसको प्लस कर लेंगे, सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा, रूट Three plus three plus root two हमारा इसका Rationalization होगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अगला क्वेश्चन अब आप बना सकते हैं, चलिए ट्राई करते हैं। पहले आप ट्राई करिए फिर सॉल्यूशन देखिएगा। यहाँ पर हम क्या करना है, पाँच को पहली साइड कर लीजिएगा। यहाँ पर इसका स्क्वायर कितना होगा, ट्वेंटी फाइव होगा। इसका स्क्वायर करेंगे तो देखिए दो का स्क्वायर चार होता है इंटू रूट फाइव का स्क्वायर तो पाँच ही होता है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, four into five is twenty. तो एक तरफ स्क्वायर करने पर मिला पच्चीस, दूसरी तरफ स्क्वायर करने पर मिला बीस। बीस क्यों मिला समझ में आया? इसका स्क्वायर करूंगा तो दो का स्क्वायर चार होता है, रूट फाइव का स्क्वायर पाँच होता है, चार पंजे बीस होता है। इन दोनों का अंतर नीचे लिखना है यानी पाँच आ जाएगा। जो बड़ी संख्या है वो पहले, जो छोटी है वो बाद में। पच्चीस और बीस में बड़ा पच्चीस है तो पाँच पहले आएगा, टू रूट फाइव बाद में आएगा, प्लस का साइन था तो माइनस का हो जाएगा, पाँच से पाँच कैंसिल, हमारा rationalization five minus two root five आएगा और यही हमारा इसका Rationalization होगा। बोलिए क्लियर है? अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है टू रूट टू और यह है रूट सिक्स। स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, तो ये चार दूनी आठ हो जाएगा और इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, तो ये हो जाएगा छः। देखिए ऊपर रूट टू है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे पाँच था चाहे सात था चाहे दो था चाहे रूट टू है, ऊपर कुछ भी हो सकता है, ऊपर से दिक्कत नहीं है, नीचे अंडर रूट नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं क्या करूंगा, इस रूट टू को साइड कर दूंगा। मुझे इसको रैशनलाइज बिल्कुल नहीं करना है, इसके साथ कुछ नहीं करना है, मुझे नीचे वाले नंबरों से मतलब है, ठीक है। अब देखिए इनका अंतर कितना आता है, तो अंतर आता है दो, यही आता है। बोलिए क्लियर है। अब यहाँ पर बड़ी संख्या कौन है, तो टू रूट टू बड़ा है तो वो पहले आएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा, रूट सिक्स बाद में आएगा। बोलिए क्लियर है। चलिए मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो ये हो जाएगा अंदर जाने के बाद two into root two into root two तो वापस टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two into two four minus, जब ये यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो टू बाहर आ जाएगा, two root three upon two, इसको कैंसिल आउट करेंगे, दो से दोनों कट रहे हैं तो टू माइनस रूट थ्री हमारा Rationalization होगा, यानी यही हमारा आंसर होगा। I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा और अब आप Rationalization काफ़ी आसानी से बना लेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, two minus root three upon two plus root three. अब जैसा कि मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि एक्चुअली न्यूमरेटर से ज़्यादा मतलब होता नहीं है, तो न्यूमरेटर को तो आप पहले ही साइड कर दीजिए, इसको रैशनलाइज नहीं करना है। करना किसको है, नीचे वाले को। कैसे करना है, इनका स्क्वायर करिए तो ये चार हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। जो बड़ी संख्या है वो पहले, जो छोटी है वो बाद में, प्लस का क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, दोनों का अंतर एक आ रहा है तो बटे में एक लिखिए या ना लिखिए, तो कुल मिलाकर ये हो जाएगा two minus root three into, इसका Rationalization करने पर आएगा टू माइनस रूट थ्री, तो कुल मिलाकर ये हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री का whole square. A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus B square minus two A B. तो हम यही फॉर्मूला यहाँ पर भी लगाएंगे, ए स्क्वायर यानी चार प्लस बी स्क्वायर यानी रूट तीन का स्क्वायर तो तीन होगा, minus two into A into B यानी टू इंटू रूट थ्री। तो कुल मिलाकर ये हो जाएगा seven minus four root three. बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को इजीली बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, root six minus two upon two plus root six. ऊपर वाले नंबर से मतलब है ही नहीं मुझे, इसे तो आप पहले ही साइड कर लीजिए। नीचे वाले नंबर का रैशनलाइज करिएगा, तो नीचे वाले नंबर को रैशनलाइज करूंगा तो इसका स्क्वायर होता है चार, इसका स्क्वायर होता है छः। अब देखिए चार और छः में छः बड़ा है तो स्क्वायर करने से पहले यानी रूट सिक्स दो से बड़ा होगा, तो बड़ी संख्या पहले छोटी बाद में, प्लस का हो जाएगा माइनस और अपॉन में कितना आएगा, तो देखिए यहाँ पर इनका अंतर आएगा दो, तो दो माइनस दो मत लिख दीजिएगा, दो आएगा, अंतर बोल रहा हूँ, छः और चार में कितने का अंतर है, दो का अंतर है, तो दो आएगा। बोलिए क्लियर है। तो ये कुल मिलाकर हो गया रूट सिक्स माइनस टू का होल स्क्वायर अपॉन टू। फिर वापस फॉर्मूला लगा लीजिएगा, तो ये हो जाएगा छः प्लस चार minus four root six upon में टू, तो ये हो जाएगा ten minus four root six upon two. दो से दोनों कटेंगे, दस भी कटेगा और चार भी कटेगा, तो काट लीजिएगा, तो ये आंसर हो जाएगा फाइव माइनस टू रूट सिक्स। बोलिए क्लियर है। और यही इसका Rationalization है, इसका प्रॉपर सॉल्व करने के बाद का मतलब होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर देखिए आप ध्यान से कि ये है one upon root three minus root two plus one upon root three plus root two. अब आप समझ चुके हैं इसका Rationalization अगर बस में करूँ तो क्या होगा, तो बड़ा पहले छोटा बाद में, साइन चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री प्लस रूट टू। बोलिए क्लियर है। प्लस इसका Rationalization करूंगा तो क्या होगा, तो बड़ा पहले छोटा बाद में, प्लस का क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री माइनस रूट टू। यहाँ से प्लस माइनस ये कैंसिल हो जाएंगे और थ्री प्लस थ्री सिक्स इसका आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो अब आपसे Rationalization बनने लगेंगे और अब हम आते हैं सीधा questions पर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, if x equals to this and y equals to this, तो आपको बताना है x plus y, तो आपको सिंपल ऐड कर देना है, कुछ भी नहीं करना है। Two root three plus root eleven और two root three minus root eleven को आपको ऐड करना है। जब आप इन्हें प्लस करेंगे तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे और बचेगा क्या, ये two root three plus two root three equals to four root three. बोलिए बात समझ में, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, या हम इसको बोल सकते हैं दो गधा प्लस दो गधा बराबर चार गधा। बात समझ में आ गई। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x इक्वल्स टू ये दिया हुआ है, y इक्वल्स टू ये दिया हुआ है, आपको करना है y माइनस एक्स, किसको किससे माइनस करना है ध्यान रखिएगा। फोर प्लस रूट फिफ्टीन ये हो गया y माइनस एक्स यानी फोर माइनस रूट फिफ्टीन। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। अब देखिए ये माइनस अंदर वाले साइंस को चेंज करेगा, यानी ये हो जाएगा four plus root fifteen minus four plus root fifteen, तो ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा। इस तरीके से फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा और फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन यानी root fifteen plus root fifteen is equals to two root fifteen. इसको थर्टी मत लिख दीजिएगा, ध्यान रखिएगा। तो ये टू रूट फिफ्टीन हमारा सही आंसर होगा, ऑप्शन ए। बोलिए क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, if x equals to this and y equals to this, तो आपको निकालना है x plus y, x minus y और x square minus y square. अब देखिए जैसा कि हमें पता है x प्लस वाई निकालना तो बहुत आसान है, है कि नहीं। x प्लस वाई कितना आएगा, तो इन दोनों को बस ऐड करना है, तो ये प्लस टू से माइनस टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा टू रूट फाइव। ठीक है, x माइनस वाई कैसे आएगा, तो देखिए माइनस कर देंगे तो ये दोनों माइनस हो जाएंगे y वाले, तो ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, तो कुल मिलाकर इस बार रूट फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा और दो और दो चार हो जाएगा, यानी x माइनस वाई की वैल्यू हो जाएगी फोर। ठीक है, अब अगर मैं आपसे पूछ रहा हूँ x square minus y square निकालिए, तो x square minus y square का फॉर्मूला आपको अगर याद हो तो x plus y into x minus y होता है, और ये थोड़ी देर पहले अभी हमने यही तो निकाला है, तो बस आपको इधर सब्सटीट्यूट कर देना है। x plus y two root five है, x माइनस वाई फोर है, तो ये हो जाएगा एट रूट फाइव। इसका सही आंसर होगा x square minus y square के लिए। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो मैंने आपसे x प्लस वाई और x माइनस वाई इसीलिए निकलवाया ताकि मैं आपसे x square minus y square निकलवा सकूं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि अगर किसी क्वेश्चन में सीधा x square minus y square पूछ लिया तो आपको पहले x प्लस वाई निकालना है, फिर x माइनस वाई निकालना है, दोनों को मल्टीप्लाई करके x square minus y square बता देना है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x equals to two plus root three और यहाँ पर दिया है x into y equals to one, तो आपको बताना है x प्लस वाई क्या होगा। देखिए सबसे पहले तो ये समझिए कि x की वैल्यू अगर टू प्लस रूट थ्री है और x into y equals to one है, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि y equals to one by x होगा। ठीक है, और जिसमें x की वैल्यू क्या है टू प्लस रूट थ्री, तो मुझे इसका परिमेयकरण करना पड़ेगा। तो जब भी मुझे इसका परिमेयकरण करना पड़ेगा तो मुझे पता है कि इसका स्क्वायर करूंगा, इसका स्क्वायर करूंगा, दोनों का अंतर कितना आता है, एक आता है। बड़ी संख्या पहले छोटी बाद में, प्लस का हो जाएगा माइनस, अपॉन में वन लिखूं या ना लिखूं, तो ये मुझे मिल गई किसकी वैल्यू, y की वैल्यू। ये है x, ये है y। अब मुझे x प्लस वाई निकालना है, दोनों को ऐड कर दूंगा तो रूट थ्री से minus root three cancel out हो जाएगा, दो और दो चार हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x की वैल्यू ये है और x into y equals to one दिया है, x minus Y निकालना है। आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि x की value root six minus root five है, तो x into y equals to one की कंडीशन में y की वैल्यू होती है वन बाई एक्स, यानी ये हो जाएगा one by root six minus root five और इसका परिमेयकरण करने पर आएगा root six plus root five. बोलिए क्लियर है? अगर आपको इतना पता है तो x माइनस वाई निकालने में कोई दिक्कत ही नहीं होगी आपको। आपको x माइनस वाई करना है, माइनस वाई करना है तो इसके साइन चेंज हो जाएंगे, ठीक है, ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा minus root five minus root five यानी twice of minus root five. तो यहाँ पर ऑप्शन बी में से माइनस कर लीजिएगा और ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x की वैल्यू दी हुई है, y की वैल्यू दी हुई है और x square minus y square पूछा है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको क्या बताया था कि अगर मुझे x square minus y square निकालना है तो पहले मुझे x प्लस वाई और x माइनस वाई निकालना पड़ेगा और इनको मल्टीप्लाई करने पर x square minus y square मिल जाएगा। यहाँ पर अगर मैं x प्लस वाई निकालूंगा तो क्या होगा, दोनों को ऐड करूंगा तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा three plus three six into, जब मैं x माइनस वाई निकालूंगा तो एक्चुअली तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये माइनस में आ जाएगा और ये प्लस में आ जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा two root two plus two root two यानी फोर रूट टू, ये x माइनस वाई की वैल्यू हो जाएगी और ये हो जाएगा सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर रूट टू यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए इतने सिंपल, बिल्कुल दो से तीन सेकंड में इस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं अगर आपको सही तरीका पता है तो। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x की वैल्यू दी हुई है one upon two plus root three, y की वैल्यू दी हुई है one upon two minus root three और आपको निकालना है y plus x, y minus x और y square minus x square. कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं। x की वैल्यू क्या आएगी, तो इसका परिमेयकरण करने पर हमको मिलेगा टू माइनस रूट थ्री, ठीक है, अपॉन में वन आएगा वो मत लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। y की वैल्यू क्या मिलेगी, इसका भी हमें Rationalization या परिमेयकरण करना पड़ेगा, तो ऊपर जाएगा तो बड़ी संख्या पहले आएगी, छोटी बाद में आएगी, माइनस का प्लस हो जाएगा। अब आपको पता है y प्लस एक्स निकालना कोई बड़ी बात तो है नहीं, ये दोनों माइनस प्लस कैंसिल हो जाएंगे, इसकी वैल्यू हो जाएगी चार। y माइनस एक्स, देखिए माइनस एक्स में ये माइनस होगा तो जब x माइनस होगा तो इसका साइन चेंज होकर इस तरीके से हो जाएगा, तो इस बार दो से दो कैंसिल आउट होगा और रूट तीन प्लस रूट तीन टू रूट तीन बचेगा। बोलिए क्लियर है? तो ये हो जाएगी y माइनस एक्स की value. y square minus x square निकालने के लिए आपको इन दोनों को सिंपल मल्टीप्लाई कर देना है, तो एट रूट थ्री इसका आंसर हो जाएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो यही तो मिलेगा, है कि नहीं? चलिए, तो आई होप आपको इस टाइप के क्वेश्चन सब बन जाएंगे, बनने लगे होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, x equals to two upon three root two minus four और y equals to two upon root three three root two plus four. अब इसका परिमेयकरण करते हैं। सबसे पहले x को क्या लिखूंगा, तो दो तो पहले साइड कर लीजिएगा। इसका परिमेयकरण करने पर ये बड़ी संख्या है, देखिए नौ दूनी अट्ठारह और ये है सोलह, तो कुल मिलाकर अंतर आएगा दो का, बड़ी संख्या पहले छोटी बाद में माइनस का हो जाएगा प्लस, दो से दो कैंसिल, तो x की value three root two plus four. बोलिए क्लियर है। Y की वैल्यू कितनी आएगी, आपको इसका परिमेयकरण करना है, माइनस साइन चेंज हो जाएगा, अपॉन में टू, बाकी सब कुछ वही रहेगा, तो ये हो जाएगा root three root two minus four. ठीक है, x प्लस वाई दोनों को प्लस करूंगा तो फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा six root two. X minus y minus करूंगा तो ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, तो इस बार ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, फोर प्लस फोर एट, ये आ जाएगा। X square minus y square दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो x square minus y square मिल जाएगा, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट रूट टू, इसका सही आंसर हो जाएगा तीसरे वाले के लिए, यानी x square minus y square के लिए। इतने ईजी क्वेश्चंस थे। तो चलिए आज का सेशन हम यहीं तक रखते हैं। अगले सेशन में कुछ बहुत ही अच्छे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि यहाँ से बनने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक keep studying and stay safe. Thank you.